Greetings and welcome to another video of the Hindu vocab series. आज है अठारह चार दो हज़ार सत्रह। देखिए पीडीएफ को लेकर कुछ लोग क्वेश्चन कर रहे थे, सर पीडीएफ नहीं मिल रहा। मैंने देखिए आपको पिछली आ, कुछ वीडियोस से पहले मैंने आपको बता दिया था कि पीडीएफ अब जो स्टडी आईक्यू का मेन टेलीग्राम चैनल है वहाँ पे मिला करेगा। सिर्फ मेरा पीडीएफ नहीं, डॉक्टर गौरव गर्ग जो current affairs की वीडियोस बनाते हैं हमारे, वहाँ पर उनका भी, भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा। मिस्टर जतिन वर्मा जो हिंदू एडिटोरियल का डिस्कशन करते हैं स्टडी आईक्यू पे, उनका भी आपको पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएगा। सो आपको सारे पीडीएफ आराम से वहाँ पर मिल जाएंगे। अगर आपको फिर भी थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है तो मैं एक आपके लिए फैसिलिटी ये भी प्रोवाइड कर सकता हूँ कि जो मेरा मेरी फेसबुक प्रोफाइल है वहाँ पर मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर सकता हूँ एवरी सिंगल डे। तो अगर enough people are up for that, अगर ज़्यादा लोगों को फेसबुक पे ज़्यादा सहूलियत महसूस होती है तो मैं फेसबुक प्रोफाइल पे प्रोवाइड कर सकता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पर काफ़ी सारे लोग मुझसे कनेक्टेड हैं। So it will be much easier for me. Other than that मैं फेसबुक पे और भी चीज़ें आपके साथ शेयर कर पाऊँगा, लाइक लिंक्स, कोई आर्टिकल जो मैं पढ़ रहा हूँ, कोई भी चीज़ जो, कोई मटीरियल जो मुझे लगता है आपके लिए बेनिफिशियल होगा, सो वहाँ पर मैं वो चीज़ शेयर कर सकता हूँ, including audio books and stuff. So that's that. उसके अलावा मैंने आपके लिए टॉप टेन ईडियम्स की जो एक वीडियो मैंने प्रॉमिस करी थी वो मैंने अपलोड कर दी है, प्लीज़ do view that. और उसके अलावा मैं जल्द ही कोशिश करूँगा कि आपके लिए एक एरर स्पॉटिंग की वीडियो भी लेके आऊँ विद इन अ वीक और सो। और कुछ लोग टेस्ट की बात कर रहे थे, देखिए टेस्ट लास्ट टाइम हुआ था हमारा टेंथ को इस महीने की, तो मैं सोच रहा हूँ कि जो अगला हमारा टेस्ट होगा वो ट्वेंटियथ को, ठीक है। So this is what I have decided. तो अगला जो टेस्ट होगा ट्वेंटियथ को होगा। Hope all of you are ready. बस regularly just stay up to date and you will do well in the test. Now let us begin. अब देखिए पहला शब्द है ऑस्टेरिटी। ऑस्टेरिटी की कब जाती है, पहले इसका मतलब समझाता हूँ। ऑस्टेरिटी मतलब सरकार जब कुछ मेजर्स उठाती है पब्लिक एक्सपेंडिचर को कम करने के लिए, तो उसको ऑस्टेरिटी कहते हैं, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल आपको याद होगा, पता नहीं कितने लोगों को याद होगा, मुझे अभी भी याद है, जब इकोनॉमिक मेल्टडाउन हुआ था, ग्लोबल इकोनॉमिक मेल्टडाउन हुआ था 2008 में, तो इंडियन गवर्नमेंट ने भी कोशिश की थी कि यहाँ पर जो हमारे मिनिस्टर्स हैं या जो एमपीज़ वगैरह हैं उनको ये बिज़नेस क्लास में ट्रैवल ना कराया जाए, आम लोगों की तरह वो ट्रैवल करेंगे। तो उस वक्त शशि थरूर साहब इस बात से रूठ गए। उन्होंने बड़ी फेमस ट्वीट की थी इसके बारे में कि मुझे कैटल क्लास की तरह यहाँ पर ट्रैवल करना पड़ रहा है। काफ़ी कंट्रोवर्शियल ट्वीट थी। तो देखिए उसका मतलब यही होता है कि सरकार जब कुछ मेजर्स लेती है कि पब्लिक एक्सपेंडिचर कम किया जाए, तो पब्लिक एक्सपेंडिचर जब आप कम करोगे तो सीधी सी बात है, सिर्फ आप अपने मिनिस्टर्स को ये नहीं कह रहे कि कम खर्चे पे ट्रैवल करो, आप वेलफेयर सिस्टम भी थोड़ा बहुत जो है आपका वो भी आप थोड़ा बहुत उसको कम करोगे। अब ग्रीस की यहाँ पे बात कर रहे हैं the Hindu में, austerity in Greece extends to the cradle. Cradle क्या होता है समझाऊंगा, सब समझाऊंगा, शांत। नीचे लिखा हुआ है eight years of economic stagnation. Stagnation मतलब आगे कुछ इकोनॉमिक कुछ ग्रोथ हो नहीं रही, बस अटका हुआ है मामला, ठीक है। Eight years of economic stagnation, a crumbling welfare system. तो सीधी सी बात है, जब सरकार की हालत अंदर से ठीक नहीं होगी तो जो वेलफेयर सिस्टम है वो कौन चलाती है? सरकारी चलाती है, प्राइवेट कंपनी तो चलाती नहीं है, तो वो भी क्रम्बल कर रहा है, चरमरा रहा है, ठीक है, क्रम्बलिंग। अच्छा, have meant that couples are opting not to have children. तो ग्रीस में इसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो कपल्स हैं वो बच्चे आगे नहीं बना रहे, क्योंकि उनको लगता है कि अगर उनके बच्चे होंगे तो सीधी सी बात है खर्चा होगा इसका और वो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। तो ये ऑस्टेरिटी की वजह से हो रहा है, ठीक है। तो कह रहे हैं कि austerity in Greece extends to the cradle. तो जिस तरीके से वहाँ पर सरकार पब्लिक एक्सपेंडिचर कम करने की कोशिश कर रही है, उसका जो अब एक तरीके से इम्पैक्ट है वो क्रेडल पर भी हो रहा है। क्रेडल क्या समझाता हूँ अभी। अच्छा, तो यहाँ पे सिंपल सा एक सेंटेंस है, Britain had to take a lot of austerity measures after World War Two. तो देखिए वर्ल्ड वॉर टू में ठीक है आपने जंग तो जीत ली थी ब्रिटेन ने, मगर उसके बाद बहुत सारे ऑस्टेरिटी मेजर लेने पड़े, सरकार ने बहुत सारे पैसे खर्च कर दिए थे और सीधी सी बात है उसकी जो भरपाई होगी वो आम जनता ही करेगी with more taxes and less welfare. तो एंटोनिम्स क्या होंगे ऑस्टेरिटी के? एक्स्ट्रावेगेंस, लग्जूरियसनेस, करोड़ रुपए खर्चे जा रहे हैं बाथरूम्स में, सरकारी ऑफिस में, जो you know सरकारी गाड़ियां हैं, ऑडी वगैरह मंगाई जा रही है, मर्सिडीज मंगाई जा रही है, वो ऑस्टेरिटी का उल्टा होगा। ऑस्टेरिटी में क्या होगा? रिक्शे पे जाएंगे या फिर you know बहुत ही ज़रा कम खर्चा करने की कोशिश की जाएगी। अच्छा, तो अब क्रेडल का मतलब समझ लो, एज ए नाउन भी समझाऊंगा और एज ए वर्ब भी समझाऊंगा। देखो एज ए नाउन इसका मतलब होता है एक छोटा सा बेड हो किसी बेबी के लिए, किसी बच्चे के लिए, जैसे ये है, ये एक क्रेडल है, ठीक है। तो ये वैसे ये भी एक क्रेडल हो सकता है, ये तो वैसे कॉट कहोगे इसको आप, मगर क्रेडल हल्का सा झूले वाला होता है, आपने देखा होगा ऐसा ही होता है जिसमें बच्चा सोता है, मगर उसमें हल्का सा झूला सा होता है, ठीक है, तो वो क्रेडल होता है। तो अब सीधी सी बात है, अब आप समझ गए होंगे कि ऑस्टेरिटी जो है ग्रीस में वो क्रेडल को भी अब इम्पैक्ट कर रही है। वहाँ पर जो बच्चा जो होना चाहिए था वहाँ पे बच्चे नहीं होंगे, क्योंकि सीधी सी बात है लोगों के पास पैसे नहीं है कि वो फैमिली आगे बढ़ा सके। तो अब देखो सेंटेंस यहाँ पे सिंपल सा मैंने बनाया बच्चों वाला, क्योंकि बच्चों वाली हम बातें कर रहे हैं। The baby slept in the cradle peacefully. आपको इससे ज़्यादा बढ़िया सा सेंटेंस बनाना है, थोड़ा आपको शो ऑफ करना है, गो अहेड, मैं माइंड नहीं करूँगा। I think all of us will appreciate. Cradle पे थोड़ा फैंसी सा सेंटेंस अगर आप बना सकते हैं बनाइए। अच्छा, ये तो नाउन हो गया।
क्रेडल को हम एक वर्ब, एक क्रिया के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी दिखाता हूँ आप। अच्छा देखो, क्रेडल एज ए वर्ब, एक क्रिया, उसका मतलब होता है किसी को जेंटली होल्ड करना, प्रोटेक्टिवली, जैसे यहाँ पे कर रहे हैं। ये फादर क्या कर रहा है, एक तरीके से क्रेडल कर रहा है अपने बच्चे को, एज ए वर्ब यूज़ कर रहा हूँ मैं, ठीक है, याद रखना, क्रिया के रूप में। तो इसके कुछ सिनोनिम्स हो सकते हैं, to hold, support, shelter, protect, गोद में रख लेना, ठीक है, बेसिकली। तो यहाँ पर मैंने दो सेंटेंसेस बनाए हैं इसके। अब देखो थोड़ा हटके सेंटेंस है, अच्छा है। The soldiers sat on the tank with the rifles cradled on their laps. तो आपने कभी फौजी को भी देखा होगा, वो अपनी बंदूक को ना बड़ी जेंटली प्रोटेक्टिव तरीके से पकड़ता है, क्योंकि एक तो पता है कि गलत तरीके से कुछ उसका दब वगैरह गया तो कुछ अनहोनी हो सकती है। उसके अलावा वैसे भी एक इज्जत भी होती है उसके मन, मन में अपने वेपन के प्रति। तो अपने वेपन को भी क्या करता है वो, क्रेडल करता है, ठीक है। काफ़ी बढ़िया सेंटेंस है ना। हम ये भी कह सकते हैं the mother cradled, cradled the baby's head in her arms. तो ये तो बेसिक, ठीक है, रूडिमेंट्री लेवल का हो गया कि मदर ने क्या किया, बिल्कुल उसको प्रोटेक्ट किया, एक तरीके से होल्ड किया जेंटली और प्रोटेक्टिवली। तो याद रखना क्रेडल का दोनों मतलब होते हैं, एज ए नाउन भी यूज़ कर सकते हो, एज ए वर्ब भी यूज़ कर सकते हो। देखिए अगला शब्द है ऑम्बुड्समैन। ऑम्बुड्समैन, अब देखो इसका अर्थ क्या होता है। इसका हमारे हिंदी में बेसिक इसका मीनिंग होता है लोकपाल, खूब यूज़ होता है, तो इसको english में ऑम्बुड्समैन कहते हैं। तो बेसिकली वही होता है जो लोकपाल, आपको पता ही होगा, इतना तो आपने थोड़ा पढ़ ही लिया होगा। एक सरकारी ऑफिशियल होता है जो इन्वेस्टिगेट करता है कंप्लेंट्स जो प्राइवेट सिटीजन्स करते हैं किसी बाबू या किसी सरकारी एजेंसी के ऊपर, ठीक है। तो सीधी सी बात है, वो ऑम्बुड्समैन हो गया, लोकपाल हो गया वो। तो यहाँ पर भी उन्होंने यही यूज़ किया है कि it is now for the states to show strong political commitment and appoint one or more ombudsman to go into complaints of violations and submit report, uh, reports as mandated by law. ठीक है, तो ऑम्बुड्समैन याद रखना, इससे क्वेश्चन आ सकता है, दिस इज क्वाइट इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा news में रहता है, ठीक है। तो कई लोगों को वैसे अगर ऑम्बुड्समैन दिखा दूँ तो कंफ्यूज हो जाएंगे, पता नहीं ये क्या होता है। तो देखो सेंटेंस यहाँ पे इसका होगा, I hope they appoint an ombudsman soon in this corrupt city. तो मैं चाहता हूँ इस भ्रष्ट सिटी में जल्दी से जल्दी एक ऑम्बुड्समैन आ जाए, ताकि जो प्राइवेट सिटीजन्स हैं उनकी कंप्लेन सुनी जाए और एक्शन लिया जाए। देखो अगला शब्द है ड्यूप। यहाँ पे the Hindu में इसको यूज़ किया है, duping people with glib talk is second nature to him. अच्छा, ग्लिब टॉक वैसे आई थिंक हम एक बार डिस्कस कर चुके हैं if I remember correctly, but anyway इसको मैं फिर भी एक बार रिपीट कर लूँगा क्योंकि रोज़ बहुत सारे नए लोग जुड़ते रहते हैं vocab सीरीज़ में, तो उनके लिए ईजी रहेगा। अच्छा, ड्यूपिंग पीपल मतलब उनको डिसीव करना, धोखा देना, ट्रिक करना, होक्स करना, स्विंडल करना, डिफ्रॉड करना, चीट करना, डबल क्रॉस करना उनको, ठीक है। ड्यूपिंग पीपल, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि duping people with glib talk. Glib talk का मतलब अभी बताता हूँ आपको, is second nature to मैं, ऐसा, ऐसा लगता है कि उसकी प्रवृत्ति सी है, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, एक सिंपल सा इसका सेंटेंस है, investors were duped into believing that the company had a bright future. तो काफ़ी बार इन्वेस्टर जो होते हैं, निवेशक, उनको भी क्या किया जाता है, धोखा दिया जाता है। और ये मान, ये यकीन दिलाया जाता है उनको कि कोई कंपनी है उसका बहुत ही अच्छा भविष्य है, आगे जाके खूब पैसे कमाएंगे, बट जब उनके पैसे डूब जाते हैं तो उनको पता लगता है दे हैव बीन ड्यूप्ड। अच्छा, dupe as a verb use कर रहे हैं हम यहाँ पे, इसको नाउन के रूप में भी यूज़ कर सकते हो। Don't be a dupe, be cautious. तो मतलब मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि वो मत बनो जिसको धोखा दिया जाता है, ठीक है। तो ड्यूप मतलब जिसको धोखा दिया जाता है, ड्यूप। ये नाउन भी, नाउन के रूप में भी हम यूज़ कर सकते हैं इसको। अब देखते हैं व्हाट इज ग्लिब। देखिए अगला शब्द है ग्लिब। ग्लिब का देखिए अर्थ होता है स्मूथ टॉक, इजी टॉक, मगर बट उसके पीछे कोई वजन नहीं है, इनसिंसियर है, डिसेप्टिव है। आप मतलब बात बहुत तेज़ी से कर रहे हो, यू टॉकिंग स्मूथ, बहुत आप आराम से बात कर रहे हो, बट उसके पीछे आपकी सिंसियरिटी में कमी है। अब इसको जिंगोइज्म में बहुत यूज़ किया जाता है। जिंगोइज्म आपको पता है एक्सट्रीम नेशनलिज्म, कमाल का राष्ट्रवाद। तो उसमें खूब कहते हैं लोग, हाँ उस देश को आने दो, हम देख लेंगे, हम उनको ख-, मतलब खदेड़ देंगे वगैरह। जबकि आज तक उन्होंने टैक्स भी नहीं भरा होता, अपनी देश की ग्रोथ के लिए कुछ भी नहीं किया होता, बट एक जिंगोइज्म सा होता है, उस वक्त ग्लिब टॉक होती है। तो उस वक्त सुनने बड़ा मतलब फिसलेदार सी बातें होती है, बड़ा ही लगता है कि स्मूथ टॉक है, फ्लुएंट ईजी बातें चल रही है कि हमारा देश सब, सब कुछ है हमारे लिए, ये वो वगैरह, बट इनसिंसियर होती है, उसके पीछे कुछ इतना वजन नहीं होता। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ jingoistic people talk in a glib manner when our nation is under threat. तो कोई भी आपका टेररिस्ट अटैक हो जाए या कोई आईसिस वगैरह कुछ धमकी दे दे हमारे देश को, तो अचानक से जो जिंगोइस्टिक लोग होते हैं ग्लिब बातें करते हैं कि आने दो उनको, हम ये हैं हम वो हैं वगैरह, बट आर्मी ज्वाइन कर लो ना इतनी ही ज़्यादा अगर यू नो, तो वो ग्लिब टॉक होती है। तो इसके अलावा हम ये भी कह सकते हैं कि he gave a lot of glib excuses for being late. Smooth easy मुंह से आराम से निकल रहे थे, बट उसके पीछे सिंसियरिटी की बहुत ज़्यादा कमी थी, डिसेप्टिव थे। तो इसका एंटोनिम्स क्या होंगे ग्लिब का? सिंसियर, थॉटफुल। तो अब आपको समझ में आ रहा है वो पूरी जो वहाँ पे the Hindu में हमने लाइन पढ़ी थी कि वो आदमी लोगों को ड्यूप करता था, लोगों को बेवकूफ़ बनाता था ग्लिब टॉक से, स्मूथ ये फ्लुएंट टॉक, हाँ हाँ आप पैसे दे दीजिए हमको कुछ नहीं होगा, यहाँ पे आप इन्वेस्ट कर लीजिए या जो भी है वगैरह, कुछ नहीं होगा, एंड इवेंचुअली उनको धोखा देता था, ठीक है। सो ग्लिब याद रखना। देखिए अगला शब्द है चेस्ट। चेस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट word है, काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है। इसका मतलब होता है पवित्र, प्योर, वर्चुअस। वर्चुअस कितनी बार पढ़ा चुका हूँ, मतलब जिसमें गुण हो खूब सारे। तो बेसिकली ये वही होता है, कोई बहुत ज़्यादा कोई पवित्र रहने वाला इंसान, साफ सुथरा इंसान, कोई करप्ट माइंड में विचार ना हो, लोगों के बारे में भला सोचने वाला इंसान, वर्चुअस आदमी आप कह सकते हो, ठीक है। तो सिंपल सा सेंटेंस है यहाँ पर, he is known for his chaste character. कोई किसी के बारे में दुर्भाव नहीं, साफ सुथरे अच्छे पवित्र विचार, ठीक है। तो इसका एंटोनिम क्या होगा?
इसका होगा करप्ट, भ्रष्ट, डर्टी, ल्यूइड या डिफाइल्ड, ठीक है। All these are the antonyms of chaste. देखिए अगला शब्द है अबोर्ड। ये मैंने इंडियन एक्सप्रेस से लिया है। अबोर्ड मतलब निवास, जहाँ पर आप रहते हो, कोई रेजिडेंस हो, कोई घर हो आपका, ठीक है। सिनोनिम्स होते हैं home, house, place of habitation, जहाँ पे आप रहते हो basically, place of residence, accommodation, habitat, base basically. तो यहाँ पर दो सिंपल सिंपल इसके सेंटेंस है। I welcome them to my humble abode, मैंने उनको अपने हम्बल सा जो मेरा घर है उसमें उनको welcome किया। हम ये भी कह सकते हैं lacking a physical abode the homeless man slept in the park. तो बेचारे के पास एक फिजिकल एक घर नहीं था, तो उसने क्या किया, पार्क में ही सो गया। तो याद रखना this is abode. अच्छा, तो यहाँ पर लिखा हुआ है the abode of felicity. Felicity का भी मतलब देखते हैं। फेलिसिटी का देखो मतलब होता है इंटेंस हैप्पीनेस, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी खुशी। इसके सिनोनिम्स होंगे happiness, joy, joyfulness, rapture. Rapture बहुत ही अच्छा है इसका यहाँ पे सिनोनिम है, ठीक है। ब्लिस, ब्लिस याद है, इसमें पूरा मैंने वीडियो ही बना रखी है ब्लिस पे, तो ये इसका बहुत ही अच्छा एक यहाँ पे सिनोनिम है। यूफोरिया, डिलाइट। तो यहाँ पे सिंपल सा मैंने एक सेंटेंस बनाया, when my father saw I was studying he had a look of felicity on his face. तो देखो फेलिसिटी नाउन है तो उसको ये मत लिखना शुरू कर देना कि I am felicity ये वो वगैरह। इसको ऐसे इमेजिन करो कि मैं हैप्पीनेस ही लिख रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो आप क्या करोगे, you, uh, you don't, you are, you are not happiness, you feel happiness, या आपके शक्ल पे ऑलमोस्ट हैप्पीनेस दिखती है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑफ कोर्स कोई भी स्टूडेंट हो उसको पता है जब आप बचपन में जो आप पढ़ रहे होते हैं तो फिर आपके जो पेरेंट्स होती हैं उनकी शक्ल क्या उसकी कैसी होती थी, they were quite proud of you, they were quite happy के पढ़ रहा है, खुद ही पढ़ा, बिना, बिना डांटे पढ़ रहा है ये। तो आप ये भी कह सकते हो I hope she finds felicity in her new job. मैं उम्मीद करता हूँ कि जो नई नौकरी उसने चुनी है उसमें उसको खुशी मिले, उसको ब्लिस मिले, इंटेंस हैप्पीनेस मिले। अच्छा, फेलिसिटी का उल्टा क्या होगा? उसका उल्टा होगा सैडनेस या अनहैप्पीनेस। फाइनली देखिए ये कल वाला जो एमसीक्यू है ये समझा देता हूँ आपको। टू शन ईवल कंपनी। देखो शन का मतलब समझ लो, शन का मतलब होता है अवॉइड करना, ठीक है, टू अवॉइड समथिंग। तो अब देखो मैं अगर कहता हूँ to shun the evil company, मतलब ईवल कंपनी को ऑलमोस्ट अवॉइड करना, उससे दूर रहना। तो क्या इसका मतलब हो गया to quick kick out evil company. Kick out का मतलब होता है किसी को लात मार के निकालना। तो मैं क्या लात मार रहा हूँ? नहीं, अवॉइड कर रहा हूँ। ईवल कंपनी अपनी जगह है, मैं बस उससे दूर रह रहा हूँ। तो दूसरा यहाँ पे ऑप्शन है टू लेट लूज और to let loose evil company. Let loose मतलब खुला छोड़ देना। तो क्या मैं खुला छोड़ रहा हूँ? वो भी नहीं कर रहा मैं, ठीक है। फाइनली तो ये to give up evil company मतलब गिव अप मतलब छोड़ देना, ठीक है, यहाँ पे ये इसका सही आंसर है। ठीक है, अवॉइड करना, एक तरीके से छोड़ देना कि ईवल कंपनी अपनी जगह है मगर मैं वहाँ पर नहीं जाता उनके पास। अच्छा, finally to put up with evil company मतलब कि उनको टॉलरेट करना, ठीक है, उनके साथ फिर भी रहना, तो ये भी नहीं कर रहा मैं, मैं तो शन कर रहा हूँ उनको। तो all these options are incorrect. हमने प्रॉपरली इसको समझ के वी रीच द कंक्लूजन। वैसे इसका कोई ईडियम का कोई ओरिजिन नहीं है, सिंपल लैंग्वेज बेस्ड एक ईडियम है, कोई कहानी नहीं है इसके पीछे, कोई ग्लैमराइज करके मैं आपको यू नो आपको कोई कहानी बताऊं तो बेसिक इसका सिंपल सा मीनिंग है to give up evil company, avoid करना बेसिकली उनको। Finally the task of the day, देखो आपको सेंटेंस बनाना है क्रेडल पर, एज ए नाउन बनाना है एज ए नाउन बना लो, एज ए वर्ब बनाना है एज ए वर्ब बना लो, जैसे मर्जी बनाना है बनाओ। सिंपल सा भी बना सकते हो, the baby was sleeping in his cradle, या कुछ और भी बना लो, बस बनाओ, ठीक है। क्रेडल इंपॉर्टेंट word है, काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है, पूछते भी हैं, काफ़ी बार एग्जाम में ना भी आए, मतलब आगे एग्जाम में ना भी आए, आ, ये जो आपका ये न्यूज़पेपर है उसमें बहुत यूज़ करते हैं, तो अगली बार जब न्यूज़पेपर पढ़ोगे तो आपको पढ़ने में आसानी होगी। एंड अगर आपका सेंटेंस बनाने का मन नहीं कर रहा तो जो सेंटेंस बना रहे हैं उनको एनकरेज करिए। एंड, um, मुझे कुछ और सजेशंस अगर आप देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। फेसबुक वाला जो सजेशन है वो ज़रूर दीजिएगा। And, um, yeah that's about it. Thank you for watching this video. I will see you tomorrow as always.